नमस्कार दोस्तों, ऑल information SARKARI ADDA में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम BRO GREF MASON के रिटन टेस्ट के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, BRO GREF का जो MASON है उसका हमने practice set 1 बना दिया था, आज हम practice set 2 के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे पास MASON के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उनके बारे में बात करेंगे। सभी प्रश्न जो कि हम आपको आंसर सहित मिलने वाले हैं। फ्रेंड्स, एक बात और बता दूं, अगर आपको p.d.f. लेनी है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 7891781706 पर संपर्क कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी फ़ीस है फ्रेंड्स 280 रुपये। जो भी कैंडिडेट लेना चाहता है फ्रेंड्स, तो इस नंबर पर संपर्क कर सकता है। अब फ्रेंड्स चलते हैं MASON के जो 30 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनकी तरफ। फ्रेंड्स, हमने MASON की practice set 2 खोली है। थोड़ा सा हम इसको जूम इन कर लेते हैं, नहीं हो पा रहा है फ्रेंड्स, इतना ही रहेगा। ठीक है, चलते हैं। कंक्रीट एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा रखी गई सिफारिशों के अनुसार कंक्रीट चिनाई में उपयोग किए जाने वाले ब्लॉक की कम से कम ताकत क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए 3 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, 4 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, 2 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, 5 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, 3 newton प्रति M M square. Question number 2 की बात कर ले, कंक्रीट चिनाई में एक खोखले कंक्रीट ब्लॉक में कोर क्षेत्र में अधिक कोर शून्य क्षेत्र होता है। तो परसेंट बताना है फ्रेंड्स आपको, 20%, ऑप्शन नंबर बी 15%, ऑप्शन नंबर सी 30%, option number D 25%। Question number 2 की बात कर ले फ्रेंड्स तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number D 25% is the correct answer. Question number 3 की बात कर ले, निम्नलिखित में से किस सतह में ब्लॉक के सामने की तरफ संगमरमर जैसी परिष्करण सामग्री का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए सामान्य समाप्त सतह, ऑप्शन बी चमकता हुआ खत्म, ऑप्शन सी विशेष रूप से सामना करना पड़ा, ऑप्शन डी रंगीन खत्म। क्वेश्चन नंबर 3 की बात कर ले फ्रेंड्स, उसका राइट आंसर हो जाएगा विशेष रूप से सामना करना पड़ा। क्वेश्चन नंबर 4, कंक्रीट की चिनाई ईंटों का निर्माण करते समय सीमेंट एग्रीगेट अनुपात क्या होता है? ऑप्शन ए एक अनुपात छः, ऑप्शन बी एक अनुपात तीन, ऑप्शन सी तीन अनुपात चार, ऑप्शन डी एक अनुपात चार से पतला नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 4 की बात कर ले फ्रेंड्स, इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए एक अनुपात छः।
क्वेश्चन नंबर पाँच की बात कर लें। सजावटी कार्यों के लिए निम्न में से किस सतह को उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए मंदी खत्म, ऑप्शन बी रंगीन खत्म, ऑप्शन ग विशेष रूप से सामना करना पड़ा, ऑप्शन डी चमकता हुआ खत्म। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात कर ले फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चमकता हुआ खत्म, option number D. Question number छः की बात कर ले, ठोस ठोस ब्लॉकों को हल्के समुच्चय से प्राप्त किया जाता है, जबकि खोखले ठोस ब्लॉकों को भारी समुच्चय से प्राप्त किया जाता है। ये बात सही है या गलत? क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा तो ये बात गलत है। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लें। ठोस चिनाई में, ठोस चिनाई समझते हो ना फ्रेंड्स, खोखले नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भरवा होनी चाहिए। खोखले ठोस इकाइयों का उपयोग दीवारों के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए या तो लोड असर या गैर लोड असर, ऑप्शन बी केवल लोड असर, ऑप्शन सी केवल गैर लोड असर। क्वेश्चन नंबर सात की बात कर ले फ्रेंड्स, सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, या तो लोड असर या गैर लोड असर के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ नहीं है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन है। कंक्रीट चिनाई में इस्तेमाल किए गए ब्लॉकों में कोर को आकार देना चाहिए। ओवल स्क्वायर जैसा, ऑप्शन सी त्रिकोणीय जैसा, ऑप्शन डी परिपत्र जैसा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ओवल जैसा आकार देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित सतह में से कौन सा एक मोटा खत्म है? ऑप्शन ए चमकता हुआ खत्म, ऑप्शन बी रंगीन खत्म, ऑप्शन सी विशेष रूप से सामना करना पड़ा, ऑप्शन डी ढलान खत्म। फ्रेंड्स इसको हम जो गे वाला है इसको ये भी बोल सकते हैं विशेष रूप से खत्म। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ढलान खत्म। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में लोड असर मुख्य दीवारों का निर्माण सीमेंट, चूना, रेत किस मिश्रण में किया जाना चाहिए? मिश्रण का अनुपात बताना है फ्रेंड्स, एक अनुपात दो अनुपात छः, ऑप्शन बी एक अनुपात एक अनुपात छः, ऑप्शन सी एक अनुपात दो अनुपात नौ, ऑप्शन डी एक अनुपात एक अनुपात नौ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी एक अनुपात एक अनुपात छः इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बारह की बात कर ले, खोखले मिट्टी के ब्लॉक का समर थर्मल इंसुलेशन अच्छा है क्योंकि ऑप्शन ए ब्लॉक की कोशिकाओं के भीतर हवा है, ऑप्शन बी ब्लॉक के सेल के बाहर हवा है, ऑप्शन सी पानी के लिए प्रतिरोध है, ऑप्शन डी हवा के लिए प्रतिरोध है। क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ब्लॉक की कोशिकाओं के भीतर हवा है। Option number A is the correct answer. Question number तेरह की बात कर लेते हैं हम। निम्नलिखित में कौन सी खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में संरचनात्मक मिट्टी इकाई का एक प्रकार नहीं है? ऑप्शन ए विभाजन block, option B fixing block, option C load असर ब्लॉक, ऑप्शन डी गुहा ब्लॉक। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुहा block. Option number D is the correct answer. Question number चौदह, ग्राउंडेड टाइलों में खांचे द्वारा कवर किया गया क्षेत्र कोरेड चेहरों के क्षेत्र से अधिक नहीं होना चाहिए। आपको परसेंटेज में बताना है फ्रेंड्स, बीस percent, option B thirty percent, option C forty percent, option D fifty percent. Question number हम चौदह की बात कर लेते तो इसका राइट आंसर हो जाएगा fifty percent. Option number D is the correct answer. Question number पंद्रह की बात कर लें, खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में कोशिकाओं के बीच विभाजन के रूप में कार्य करते हैं। ऑप्शन ए वेब, ऑप्शन बी गोले, ऑप्शन सी नाली, option D block. Question number पंद्रह की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A web. Question number सोलह की बात कर लेते हैं, खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में इस्तेमाल किए गए गोले की कम से कम समग्र औसत मोटाई क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए एक सेंटीमीटर, ऑप्शन बी दो सेंटीमीटर, ऑप्शन सी तीन सेंटीमीटर, ऑप्शन डी चार सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दो सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ग्रूड टाइल का उपयोग केवल उन मामलों में किया जाता है जहां प्लास्टर किया जाना है। फ्रेंड्स ये बात सही है या गलत, इसका जवाब देना है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो ये बात सही है, ग्रूड टाइल्स का उपयोग केवल उन मामलों में किया जाता है प्लास्टर किया जाना है। क्वेश्चन नंबर अठारह, खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में प्रयुक्त मिट्टी के ब्लॉक की वेब की समग्र औसत मोटाई कम से कम नहीं होनी चाहिए। फ्रेंड्स उसमें तक होनी चाहिए, इसमें है नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अठारह का एक सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है फ्रेंड्स, खोखले मिट्टी के ब्लॉक चिनाई में सभी ब्लॉकों को उपयोग करने से पहले डुबोया जाना चाहिए। ऑप्शन ए शराब में, ऑप्शन बी एसीटोन में, ऑप्शन सी पानी में, ऑप्शन डी एथीन में। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पानी में डुबोया जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, प्रबलित ईंट वर्क का उपयोग निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में किया जाता है? ऑप्शन ए, जब दीवार की सॉरी जब ईंट की दीवार को प्रकाश भार वहन करना है। ऑप्शन बी, जब ईंट वर्क को कुछ कतरनी तनाव सहन करना पड़ता है। ऑप्शन सी, जब अनुदैर्ध्य बंधन हो। ऑप्शन डी, कम करना आवश्यक हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जब ईंट वर्क को कुछ कतरनी तनाव सहन करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, प्रबलित ईंट वर्क का उपयोग करता है। ऑप्शन ए, प्रथम श्रेणी की ईंटें उच्च संपीड़ित शक्ति के साथ। ऑप्शन बी, प्रथम श्रेणी की ईंटें मध्यम संपीड़ित ताकत के साथ। ऑप्शन सी, उच्च संपीड़ित शक्ति के साथ दूसरी श्रेणी की ईंटें। ऑप्शन डी, मध्यम संकुचित शक्ति के साथ दूसरी श्रेणी की ईंटें। क्वेश्चन नंबर बाईस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम श्रेणी की ईंटें उच्च संपीड़ित शक्ति के साथ। फ्रेंड्स आप समझते हो प्रथम श्रेणी क्या होता है, जो एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर ईंटें होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये एक नंबर की बात कर रहा है जो कि सबसे अच्छी पकी हुई ईंट होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की सीट मेटल है जिसे डायमंड नेटवर्क बनाने के लिए काटा और बढ़ाया गया है? Option A briquetter, option B pier, option C एक्समेट, option D hoop iron, sorry hoop iron है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C एक्समेट। क्वेश्चन नंबर चौबीस है जो सही गलत में आपको जवाब देना है। प्रबलित ईंट चिनाई में सुदृढ़ीकरण केवल क्षैतिज रूप से रखा जाता है, ये बात सही है या गलत? तो ये बात गलत है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीस की बात कर ले, क्षैतिज सुदृढ़ीकरण में एक हेडर ईंट के लिए हुप आयरन की कितनी स्ट्रिप का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन और ऑप्शन डी चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पच्चीस का option number B is the correct answer, दो। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात कर लें। क्षैतिज सुदृढ़ीकरण में एक स्ट्रेचर ईंट के लिए घेरा लोहे के कितने स्ट्रिप का उपयोग किया जाता है? एक, दो, तीन या चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस का ऑप्शन नंबर ए, एक। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, कुंडल की लंबाई क्या है जिसमें एक्सम की आपूर्ति की जाती है? अस्सी metre option A, option B तिरासी मीटर, ऑप्शन सी पिचासी मीटर, ऑप्शन डी सत्तासी मीटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा option number B eighty three metre. Next question, question number twenty eight, सुदृढ़ीकरण को एम्बेड करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए चूना mortar, option B cement concrete, option C घने सीमेंट मोर्टार, ऑप्शन डी चूना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी घने cement mortar. Question number last जो कि ट्वेंटी नाइन है, सुदृढ़ीकरण के परिणाम का परिणाम है। ऑप्शन ए जोड़ों का विस्तार, ऑप्शन बी जोड़ों का संकुचन, ऑप्शन सी संकोचन, ऑप्शन डी जोड़ों का कसना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा जोड़ों का विस्तार। Option number A is the correct answer. Friends ये आज के ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन हो चुके हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन कम रह गए फ्रेंड्स। I hope हमारा वीडियो आपको पसंद आए, पसंद आए तो इसे लाइक एवं अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें। एवं फ्रेंड्स साथ ही में जिनको p.d.f. लेना है वो हमारे व्हाट्सएप नंबर seven eight nine one seven eight one seven zero six पर संपर्क कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, p.d.f. की फ़ीस है वो जो दो सौ अस्सी रुपये रखी गई है, जो भी लेना चाहता है वो ले सकता है, अदरवाइज आप वैसे पढ़ सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स जितने भी आपके ग्रुप है सभी में शेयर कर दीजिए, जो और भी आपके भाई है वो पढ़ सके। MASON की आज सेकंड क्लास हो चुकी है, थर्ड क्लास नेक्स्ट संडे को होगी फ्रेंड्स, नेक्स्ट संडे या फिर सैटरडे को आपकी जो SKT उसकी क्लास भी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, जय हिंद।